भाइयों और बहनों, आज हमारी सरकार Assam की जरूरतों की पहचान करके हर जरूरी प्रोजेक्ट पर तेजी से काम कर रही है। बीते छह सालों से Assam सहित पूरे Northeast की connectivity और दूसरे इंफ्रास्ट्रक्चर का अभूतपूर्व विस्तार भी हो रहा है, आधुनिक भी हो रहा है। आज Assam और Northeast भारत की एक्ट ईस्ट पॉलिसी पूर्वी एशियाई देशों के साथ हमारा कनेक्ट बढ़ा रही है। बेहतर इंफ्रास्ट्रक्चर के कारण ही Assam आत्मनिर्भर भारत के एक महत्वपूर्ण सेक्टर के रूप में विकसित हो रहा है। बीते सालों में Assam के गांवों में करीब 11,000 किलोमीटर सड़कें बनाई गई है। डॉक्टर भूपेन हजारिका सेतु हो, बोगीबिल ब्रिज हो, सरायघाट ब्रिज हो, ऐसे अनेक ब्रिज जो बन चुके हैं या बन रहे हैं, इनसे Assam की connectivity सशक्त हुई है। अब Northeast और Assam के लोगों को आने जाने के लिए लंबे मार्ग से और जीवन को खतरे में डालने की मजबूरी से मुक्ति मिल रही है। इसके अलावा जलमार्गों से बांग्लादेश, नेपाल, भूटान और म्यांमार के साथ connectivity पर भी फोकस किया जा रहा है। साथियों, Assam में जैसे-जैसे रेल और एयर connectivity का दायरा बढ़ रहा है, लॉजिस्टिक्स से जुड़ी सुविधाएं बेहतर हो रही है, वैसे-वैसे यहां उद्योग और रोजगार की नई संभावनाएं बन रही हैं। लोकप्रिय गोपीनाथ बोरदोलोई इंटरनेशनल एयरपोर्ट में आधुनिक टर्मिनल और कस्टम क्लियरेंस सेंटर का निर्माण हो, कोकराझार में रूपसी एयरपोर्ट का आधुनिकीकरण हो, बोंगईगांव में मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक हब का निर्माण हो, ऐसी सुविधाओं से ही Assam में औद्योगिक विकास को नया बल मिलने वाला है। भाइयों और बहनों, आज जब देश गैस बेस्ड इकोनॉमी की तरफ तेजी से आगे बढ़ रहा है, तो Assam भी इस अभियान का एक अहम साझेदार है।
Assam में तेल और गैस से जुड़े इंफ्रास्ट्रक्चर पर बीते वर्षों में चालीस हजार करोड़ रुपए से अधिक का निवेश किया गया है। गुवाहाटी बरौनी गैस पाइपलाइन से Northeast और पूर्वी भारत की गैस connectivity मजबूत होने वाली है और Assam में रोजगार के नए अवसर बनने वाले हैं। नुमालीगढ़ रिफाइनरी का विस्तारीकरण करने के साथ-साथ वहां अब बायो रिफाइनरी की सुविधा भी जोड़ी गई है। इससे तेल और गैस के साथ-साथ Assam इथेनॉल जैसा बायोफ्यूल बनाने वाला देश का रा-, मुख्य राज्य बनने वाला है।